जैसा कि दोस्तों आप लोगों ने थंबनेल में देखा, फास्ट अप्रूवल के साथ पर्सनल लोन कैसे ले। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको पर्सनल लोन लेना है घर बैठे मोबाइल से तो आज के इस वीडियो को पूरा देखिएगा। यहाँ पर आपको जिस जिस एप्लीकेशन के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ, जिसमें आप जो है यहाँ पर कम इंटरेस्ट पर पर्सनल लोन ले सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपको एक लाख रुपये तक का पर्सनल लोन दिया जाएगा, जो कि काफ़ी कम इंटरेस्ट पर मिल जाएगा। एंड साथ ही साथ अगर आपको दूसरा एप्लीकेशन से लोन नहीं मिल रहा है तो आप इस वीडियो को एक बार जरूर देख लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपको हंड्रेड परसेंट अप्रूवल के साथ एक लाख रुपये तक का पर्सनल लोन मिल जाएगा। तो कैसे आपको पर्सनल लोन के लिए अप्लाई करना है, कैसे आपको पर्सनल लोन लेना है, चलिए मैं आपको ए टू जेड प्रोसेस बताता हूं। तो बस आपको वीडियो को पूरा देखना है। अगर आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और नीचे कमेंट करके बता सकते हैं आपको कितने रुपये तक का पर्सनल लोन चाहिए। चलिए वीडियो को पहले शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इस एप्लीकेशन के बारे में बता देता हूं कि इस एप्लीकेशन से आप कितने रुपये तक का लोन ले सकते हैं, कितने इंटरेस्ट आपको यहां पर देना होगा, कितने दिनों के लिए आपका लोन यहां पर आपको दिया जाएगा। ठीक है, तो देखिए यहां पर आपको ये जो एप्लीकेशन है वो आरबीआई द्वारा रजिस्टर्ड है। मैं जो भी एप्लीकेशन लाता हूं वो अधिकतर आरबीआई यानी कि आरबीआई द्वारा रजिस्टर्ड होता है, यानी कि आरबीआई द्वारा रजिस्टर्ड है, यानी कि जेन्युइन एप्लीकेशन है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर जो ये एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन से आप एक लाख रुपये तक का पर्सनल लोन ले सकते हैं। जी हाँ, पाँच हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपये तक का पर्सनल लोन ले सकते हैं। आपका जो इंटरेस्ट रहेगा वो दो से तीन परसेंट का पर मंथ का इंटरेस्ट आपको देना होगा, जो कि ऊपर में ही आप देख पा रहे होंगे एक लाख रुपये तक का लोन मिलेगा। दो से तीन परसेंट का पर मंथ का आपको इंटरेस्ट देना होगा। चौबीस महीनों के लिए आप लोन को ले सकते हैं, यानी कि दो साल तक के लिए आप यहां से लोन ले सकते हैं। अब देखिए ये जो एप्लीकेशन है ये हंड्रेड परसेंट अप्रूवल एप्लीकेशन है, यानी कि आप अगर इस एप्लीकेशन से लोन अप्लाई करते हैं तो आपको लोन हंड्रेड परसेंट मिलेगा। ठीक है, अब आपको एप्लीकेशन को कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे आपको लोन को अप्लाई करना है, चलिए मैं आपको लोन अप्लाई करके पूरा प्रोसेस दिखाता हूँ। अप्लाई करने के बाद कैसे आपको लोन लोन को जो है यहाँ पर बैंक अकाउंट में लेना है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको लोन का वीडियो इस चैनल पर मिलती रहे। और दोस्तों यहाँ पर नीचे कमेंट करना है कि आपको कितने रुपये तक का पर्सनल लोन चाहिए, वो आप नीचे कमेंट कीजिएगा। तो सबसे पहले आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। एप्लीकेशन को कहाँ से इंस्टॉल करना है वो मैं आपको वीडियो के एंड में या बीच में बता दूंगा। ठीक है, अब आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा कि आपको अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, जो भी बेस्ट लगे वो सेलेक्ट करेंगे, ओके करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप ऑप्शन आ जाएगा आपको लोन अमाउंट सेलेक्ट करने का, यानी कि आप ईएमआई चेक कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप बीस हज़ार रुपये या तीस हज़ार रुपये, मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर तीस हज़ार रुपये का लोन लेते हैं, ठीक है, नौ महीनों के लिए अगर आप तीस हज़ार रुपये का लोन लेते हैं तो आपका जो ईएमआई बनेगा वह बनेगा तीन हज़ार छः सौ बयालीस रुपये। और यहाँ पर जो आपको इंटरेस्ट लगेगा वो दो परसेंट का मंथली इंटरेस्ट आपको देना होगा अगर आप तीस हज़ार रुपये का लोन नौ महीनों के लिए लेते हैं तो। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर आपको लोन को अप्लाई करने के लिए सबसे पहले तो आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर आपको प्रोसीड का, प्रोसीड के ऊपर आपको क्लिक करना है। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा अप्लाई नाउ का, अप्लाई नाउ के ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको लैंडिंग पार्टनर्स जो होते हैं वो देखने को मिलेगा। आपको नीचे अप्लाई, अप्लाई नाउ के ऑप्शन मिलेगा, अप्लाई नाउ के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको खाली बॉक्स को टिक करना है और ओके I understand के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद व्हाइल यूजिंग द ऐप, फिर अलाउ, फिर अलाउ के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और गेट ओटीपी के ऑप्शन पर नीचे आप क्लिक करेंगे। अब आप इस पेज पर आएंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अपलोड सेल्फी का। सबसे पहले आपको एक सेल्फी अपलोड करना होगा। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा पैन का, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद पैन कार्ड और आधार कार्ड अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर आपको एक एक करके तीनों डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेना है। अब आप इस पेज पर आएंगे, अब आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा एम्प्लॉयमेंट टाइप का, तो यानी कि आपका एम्प्लॉयमेंट टाइप क्या है। अगर आप सैलरीड पर्सन है, कहीं पर जॉब करते हैं तो सैलरीड करेंगे। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड है, खुद का बिजनेस करते हैं तो सेल्फ एम्प्लॉयड पे क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा आपका जो सैलरी प्राप्त होता है, अगर आप सैलरीड सेलेक्ट किए हैं तो आपको ऑप्शन मिलेगा आपका जो सैलरी प्राप्त होता है वो कैसे प्राप्त होता है, कैश के रूप में या बैंक अकाउंट में, वो आप सेलेक्ट करेंगे। आपका मंथली इनकम डालेंगे और टोटली डिटेल्स डालने के बाद आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड का, आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। अब आप नेक्स्ट पेज पर आएंगे, यहाँ पर आपको अपना पर्सनल डिटेल्स फिल करना होगा। यहाँ पर आपका पूरा नाम जो आपके डॉक्यूमेंट में है, यहाँ पर आप अपना डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, ईमेल आईडी आपका डाला हुआ रहेगा, मोबाइल नंबर डाला हुआ रहेगा। यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा टोटल वर्क एक्सपीरियंस, आप कितने दिनों से काम कर रहे हैं वो डालेंगे और आपका यहाँ पर अपने एरिया का पिन कोड डालेंगे और प्रोसीड के ऑप्शन पर नीचे आप क्लिक करेंगे। अब आप नेक्स्ट पेज पर आएंगे, यहाँ पर आप अपना जो है ऑप्शन मिलेगा आपको जेंडर, आप अगर मेल है तो मेल करेंगे, फीमेल है तो फीमेल करेंगे। यहाँ पर आप अपना मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर आधार कार्ड से लिंक है या नहीं है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, यस करेंगे अगर आपका है, नहीं है तो नो करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा क्या आप कभी मतलब अभी जो है किसी एप्लीकेशन से लोन ले रखे हैं, लिए हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं लिए हैं तो नो कर सकते हैं। और उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा प्रोसीड का, प्रोसीड पे आप क्लिक करेंगे। पर आपको ऑप्शन मिलेगा ऊपर में पर्पस ऑफ लोन का, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपका जो भी लोन का पर्पस है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। अब सारा डिटेल्स फिल करने के बाद यहाँ पर आपको कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज आ जाएगा। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मुझे यहाँ पर तेरह हज़ार रुपये का लोन मिला है। जी हाँ दोस्तों, तेरह हज़ार रुपये का मेरा लोन यहाँ पर अप्रूव्ड हो चुका है। तेरह हज़ार रुपये का मैं लोन यहाँ से अभी इस एप्लीकेशन से ले सकता हूँ। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि आप अभी यहाँ पर जो है कितने रुपये का लोन ले सकते हैं जब आप अपना पूरा डिटेल्स यहाँ पर फिल कर लेंगे। अब यहाँ से आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपको एक छोटा सा वेरिफिकेशन कंप्लीट करना होगा और अपना अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर डालना होगा जो लोन अमाउंट आपका अप्रूव्ड हुआ है। जैसे कि एज एग्जांपल आपका तेरह हज़ार रुपये का लोन या पंद्रह हज़ार रुपये का लोन अप्रूव्ड हुआ है, ठीक है।
तो ये जो पंद्रह हज़ार रुपये का लोन अप्रूव्ड हुआ है वो आप जिस बैंक account में लेना चाहते हैं उस बैंक account का डिटेल्स आपको यहाँ पर फिल करना होगा और उसके बाद आपका जो लोन अमाउंट है वो डायरेक्टली आपके बैंक account में ट्रांसफ़र किया जाएगा। तो इसके लिए देखिए सबसे पहले ऊपर में ऑप्शन मिलेगा account नंबर का, यहाँ पर आप अपना account नंबर डालेंगे, यहाँ पर आईएफएससी कोड डालेंगे, यहाँ पर पैन कार्ड नंबर डालेंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा सेव का, अपना यहाँ पर डिटेल सेव करेंगे और अपलोड बैंक स्टेटमेंट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप अपना छः महीने का बैंक स्टेटमेंट अपलोड करेंगे और उसके बाद आपका जो loan application है वो यहाँ पर सबमिट हो जाएगा और एप्लीकेशन की तरफ से आपका जो एप्लीकेशन है वो चेक किया जाएगा और उसके बाद आपका लोन अमाउंट एक घंटे के अंदर या यहाँ पर जो है एक घंटे से बारह घंटे के अंदर कभी भी यहाँ पर जो है आपका अमाउंट आपके बैंक account में ट्रांसफ़र किया जाएगा, जो बैंक account नंबर आप यहाँ पर डालेंगे। तो इस प्रकार से आपको इस एप्लीकेशन से 100% अप्रूवल के साथ personal loan लेना है। जो प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है वही प्रोसेस आपको फॉलो करना है। अब एप्लीकेशन का नाम क्या है वो मैं आपको चलिए बता देता हूँ। तो देखिए एप्लीकेशन का नाम है Neera instant personal loan application, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। यहाँ से आपको क्या करना है, सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर ओपन करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है नीरा loan app. ये एप्लीकेशन आपका आ जाएगा, Neera instant personal loan application. ये जो एप्लीकेशन है वो एनबीएफसी और आरबीआई द्वारा रजिस्टर्ड है, यानी कि इसमें आप अगर ये जो है जेन्युइन एप्लीकेशन है, हंड्रेड परसेंट जेन्युइन, इसमें आपको एक लाख रुपये तक का लोन दो से तीन परसेंट के पर मंथ के इंटरेस्ट पर मिल जाता है। तो अगर आप लोन लेना चाहते हैं तो एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए, जो प्रोसेस मैंने बताया है उस प्रोसेस से अप्लाई कीजिए लोन और आपको लोन यहाँ से जो है हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। नीचे आप कमेंट कर सकते हैं आपको कितने रुपये तक का लोन चाहिए। चलिए वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।